हेलो गाइस, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं सिंगा चैंपियनशिप सीरीज, मतलब Singapore versus Papua New Guinea के बीच जो टी ट्वेंटी सीरीज शुरू होने वाला है कल से, उसके आप यहाँ पर देख रहे हैं पहला मैच का प्रीव्यू स्टार्ट्स और एनालिसिस। तो यहाँ पर मैच प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि गाइस देखो, अगर आप फाइनल टीम्स चाहिए आपको तो आपको हमारा telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पर जाके हमारे चैनल के नाम target win fantasy लिख के सर्च कीजिए और वहाँ पर जो 1.6 के प्लस का वाला चैनल आपको मिलेगी, वो चैनल आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन करना है। और फिर अगर आपको चैन-, चैनल की लिंक चाहिए, telegram channel की लिंक अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाना है। तो डिस्क्रिप्शन पर जाके आप लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग टीम्स के लिए। तो गाइस अभी मैच की बात करें, कल शाम को पाँच बजे ये मैच खेला जाने वाला है। इंडियन एसोसिएशन ग्राउंड सिंगापुर पर ये मैच होगा। ये सीरीज के सारे मैच वहाँ पर होने वाले हैं। वो इधर बिल्कुल क्लियर रहने वाले हैं। उसके साथ पिच की बात करें, बैटिंग फ्रेंडली, बॉलिंग फ्रेंडली और न्यू एंड फ्रेश पिच रहने वाले हैं। मतलब नए पिच के ऊपर यहाँ पर बैटर्स बॉलर्स दोनों को सेम तरीके का हेल्प मिलने वाले हैं। साथ में यहाँ पर बैलेंस्ड पिच भी रहेगा। और गाइस साथ ही साथ में यहाँ पर देखिए एवरेज स्कोर यहाँ पर 146 तक बनते हैं। लास्ट पाँच मैच की बात करें, सिंगापुर ने लास्ट जो पाँच मैच खेले रिसेंटली, शायद मलेशिया के साथ होगा, पाँच मैच खेल के तीन जीते। और पापुआ न्यू गिनी के यहाँ पर जो पाँच मैच खेला उनमें से सिर्फ एक ही मैच जीत पाए। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा रिसेंटली सिंगापुर के अच्छे परफॉर्मेंस हुआ है ये सोच के टीम बनाना। और देखिए आज के मैच के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी देखिए एक डिफरेंस आपको मिलेगी। जैसे कि देखिए सिंगापुर की विनिंग चांसेस है सेवेंटी परसेंट और PNG मतलब पापुआ न्यू गिनी एक अच्छी टीम है, लेकिन सिंगापुर से थोड़ा सा कम इनका विनिंग परसेंटेज है क्योंकि रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, थर्टी परसेंट है सिर्फ इनका विनिंग चांसेस। तो गाइस अभी हम देखेंगे दोनों टीम के probable playing xi with expected batting order के साथ। साथ में यहाँ पर प्लेयर रिसेंट स्टेट्स कैसा है वो आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो सिंगापुर की तरफ से हमने जो सिंगापुर की टीम लास्ट मलेशिया के साथ मैच खेल के आ रहा है तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखिए वहाँ पर ओपनिंग ऑर्डर कुछ ऐसा था, रोहन रंगराजन सुरेंद्रन चंद्रमोहन के साथ ओपनिंग की थी और रोहन ने बारह रन किए और सुरेंद्र ने यहाँ पर देखिए पैंतालीस रन बनाया। तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छे पिक्स हो सकते हैं क्योंकि देखिए रिसेंटली अच्छे फॉर्म पर है। तो इसके मुताबिक आप कह सकते हैं कि सुरेंद्रन चंद्रमोहन आपके लिए एक अच्छे पिक्स बन सकते हैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ही। जनक प्रकाश देखिए बैटिंग की बाईस रन बनाया लेकिन बॉलिंग करके विकेट लेस गए। आर्यमान सुनील इनकी बात करें देखिए एक रन किए लेकिन तीन विकेट निकाले।
और इनकी बैटिंग ऑर्डर आप देख सकते हो कि नंबर चार पर मतलब टू डाउन बैटिंग करने आ रहा है, साथ में बॉलिंग भी पूरे के पूरे चार ओवर डाल रहा है, साथ में तीन विकेट भी निकाले। तो आपके लिए ये बहुत ही बढ़िया कैप्टनसी और वाइस कैप्टन चॉइस इस मैच पर रहने वाले हैं। नंबर पाँच पर आएंगे देखिए मनप्रीत सिंह, जो विकेट कीपिंग सेक्शन पर मिलेगी। लास्ट मैच में सत्रह रन बनाए, ठीक ठाक स्कोर बना लेते हैं लगभग। अगर आपको लगे कि टॉप ऑर्डर थोड़ा सा फ्लॉप होने वाला है तब आप इनके साथ कैप्टनसी और वाइस वाइस कैप्टन चॉइस पर जा सकते हो। नंबर छः की बात करें नवीन परम, यहाँ पर लास्ट मैच पर जीरो रन बनाया। अमन देसाई नंबर सात पर आएंगे, छः रन बनाए। विनोद भास्करन देखिए लास्ट मैच पर जीरो पर आउट हुए, लेकिन बॉलिंग करके एक विकेट ले गए, तो आपके लिए एक अच्छे ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर कभी कभी ये होता है कि विनोद भास्करन या फिर नवीन परम, इन दोनों की ऑर्डर ऑर्डर यहाँ पर एक्सचेंज रहते हैं, रहते जाते हैं, क्योंकि देखिए दोनों ही मतलब बॉलिंग बैटिंग दोनों से आपको पॉइंट देकर जा सकते हैं। लेकिन लास्ट मैच पर किया हुआ भास्करन को बॉलिंग मिले लेकिन नवीन को नहीं मिले। विनोद भास्करन नंबर आठ पर बैटिंग करने आए थे लेकिन नवीन ने नंबर छः पर आए थे। तो ये अंतर आपको देख देखने को मिल सकता है कि विनोद जब नंबर छः पर आ गए तब शायद नवीन को बॉलिंग मिल जाए, तो ऐसे भी हो सकते हैं। तो गाइस नंबर नौ की बात करें रिजा गजनबी, कोई भी इनका रिकॉर्ड्स नहीं रहे लास्ट मैच का। नंबर दस की बात करें अमजद महमूद, बॉलिंग करके विकेटलेस रहे। अक्षय रूपकपुरी नंबर ग्यारह पर आएंगे, लास्ट मैच पर एक विकेट निकाले। और गाइस अभी देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर सिंगापुर की तरफ से रिसेंट फॉर्म की वजह से आपके लिए अच्छे पिक रहने वाले हैं। रोहन रंगराजन, इनको हमने क्यों किया पिक किया, क्योंकि देखिए ओपनिंग पर आ रहा है, लास्ट मैच पर उतना हम बुरे नहीं कह सकते, क्योंकि देखिए जहाँ पर 140 के अंदर स्कोर हो रहा है वहाँ पर अगर ओपनर इतनी जल्दी चल जाए तो वहाँ पर अच्छी बात नहीं है। लेकिन बारह रन बनाए, इनिंग्स बिल्डअप करने की कोशिश की थी, उससे पहले 20 प्लस रन बनाए, तो इसके मतलब हम कह सकते हैं कि इस मैच पर अच्छा कर सकते हैं। तो ये हमारे टीम पर फिलहाल रहने वाले हैं। रोहन रंगराजन, चंद्रमोहन, आर्यमन सुनील मास्ट पिक, जनक प्रकाश भी आप ले सकते हो इनको। उसी के साथ विनोद भास्करन रहेगा, ये गई पाँच। और देखिए यहाँ पर अक्षय रूपकपुरी, तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही अच्छे पिक रहने वाले हैं। तो गाइस अब हम दूसरे टीम के बारे में देखेंगे कि पापुआ न्यू गिनी की तरफ से असद वाला सीसी बाबू के साथ ओपनिंग करने वाले हैं। असद वाला की रिसेंट टी ट्वेंटी की स्कोर आप देखिए आठ रन बनाया सिर्फ, तो आपके लिए उतना रिसेंटली अच्छे स्कोर नहीं कर रहा है, तो आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। सीसी बाबू की बात करें देखिए लास्ट दो इन्होंने ओडीआई खेले लेकिन टी ट्वेंटी नहीं खेले, तो रिसेंट फॉर्म को कंसिडर करते हुए आप इनको पिक कर सकते हो। लेकिन देखिए ये टी ट्वेंटी का स्कोर नहीं है, ओडीआई में क्या होता है फिफ्टी ओवर्स का मैच रहता है, तो वहाँ पर बैटर्स को ज़्यादा बॉल देख के खेलने का मौका रहता है, लेकिन बीस ओवर के अंदर उतना ज़्यादा एडवांटेज नहीं रहता है, तो इसलिए आप अगर चाहे तो इनको ले सकते हो या फिर ड्रॉप भी कर सकते हो। टोनी यूरा देखिए नंबर तीन पर आए थे और यहाँ पर लास्ट मैच पर डक पर आउट हुए। चेट सपर एक अच्छा ऑलराउंडर है, लेकिन लास्ट मैच पर बैटिंग में कुछ नहीं कर पाए, लेकिन बॉलिंग करके एक विकेट निकाले तो आपके लिए अच्छे पिक बन सकते हैं इस मैच पर। चार्ल्स अमीनी इन्होंने भी अच्छे कर सकते हैं इस मैच पर, पंद्रह रन बनाए लास्ट मैच में। नॉर्मन भनुआ आएंगे नंबर छः पर, देखिए लास्ट मैच में जीरो रन के साथ विकेटलेस गए। तो आप चाहते हैं इनको पिक भी कर सकते हैं क्योंकि देखिए इनके पास तीन से चार ओवर बॉलिंग करने की पूरे चांसेस रहता है। साथ में पर नंबर छः मतलब फोर डाउन पर बैटिंग करेंगे। वैसे भी यहाँ पर टॉप ऑर्डर उतना अच्छे फॉर्म पर नहीं है, एक या तीन नंबर को अगर आप देखें तो यहाँ पर देखिए असद वाला और टोनी यूरा को अगर आप देखें तो इन्होंने उतना अच्छा फॉर्म पर नहीं है। तो अगर यहाँ से टॉप ऑर्डर जल्दी गिर जाए तो यहाँ पर नॉर्मन भानुआ एक अच्छे ऑलराउंडर की जगह आके अच्छे इनिंग्स खेल सकते हैं। देखिए कोई भी प्लेयर्स लास्ट मैच पर जीरो कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि वो प्लेयर अच्छा नहीं है, उनको मौका देना चाहिए दोबारा और उनको आ, मतलब उनके ऊपर भरोसा रखना चाहिए, तब जाकर उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस निकल के आ सकते हैं। नंबर सात की बात करें साइमन अटाई नंबर सात सॉरी नंबर सात पर आएंगे, साथ में सात रन भी बनाए। और नंबर आठ पर आएंगे देखिए कैबुआ मोरिया, चार मैच पर बॉलिंग करे, लास्ट चार टी ट्वेंटी मैच खेले, चार मैच पर बॉलिंग करे और जीरो तीन चार एक मतलब चार मैच पर बॉलिंग करके आठ विकेट निकल चुके हैं। तो इनके पास भी देखिए दो प्लस विकेट लेने की इनकी एवरेज रहता है, तो आपके लिए ये भी अच्छे पिक्स बन सकते हैं इस वाले मैच पर। नंबर नौ की बात करें सीमो कामिया, तीन विकेट निकाले लास्ट मैच पर और आपके लिए एक बहुत ही बड़े पिक रहने वाला है इस मैच पर। एलिनेओ देखिए दो विकेट निकाले लास्ट मैच में, रायली हिक्यूरे दो मैच पर एक एक करके टोटल दो विकेट निकाले। तो गाइस यहाँ पर आपको एक जरूर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात नजर आएगा कि पापुआ न्यू गिनी के जो बॉलर्स है आठ नौ दस या ग्यारह नंबर के जो चार यहाँ पर प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छे प्लेयर है, साथ में बहुत ही अच्छे बॉलर भी है। क्योंकि देखिए इनके पास पूरे के पूरे चार ओवर बॉलिंग करने के चांसेस रहता है, उसी के साथ विकेट लेने की चांस आप देखिए यहाँ पर देखिए काबो मोरिया ने दो प्लस विकेट लेने की एवरेज चार मैच में मतलब आठ विकेट, सेमो कामिया एक मैच खेल के ही तीन विकेट, अली ने एक मैच खेल के ही दो विकेट और रेली हिकुरे इनका भी थोड़ा सा कंसिस्टेंसी आप कह सकते हो कि दो मैच पर लगातार एक एक करके विकेट निकाले। तो ये चार प्लेयर्स को आपको आपके स्मॉल विकेट टीम पर मास्ट पिक रखना चाहिए। आप मैक्सिमम चाहो तो आप इन चार में से किसी तीन को ले सकते हो। साथ में देखिए यहाँ पर बैटिंग सेक्शन की तरफ से हमारे टीम पर जो रहेगा सेसे बाऊ, असद भला भी रह सकता है या फिर आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। अगर आप सेसे बाऊ को ड्रॉप कर रहे हो तभी इनको ले लीजिए, अगर आप असद भला को ड्रॉप कर रहे हो तो यहाँ पर सेसे बाऊ को ले लीजिए, क्योंकि देखिए दोनों ओपनर में से आपके पास एक को मिनिमम एक को रखना चाहिए। और टॉनी यूरा ये भी अच्छे प्लेयर है, लेकिन लास्ट जो ओडीआई खेले थे वहाँ पर अच्छे परफॉर्मेंस किया, लेकिन टी ट्वेंटी का उतना ज़्यादा रिकॉर्ड्स तो हम नहीं कह सकते, तो आप थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन पर इनको ट्राई कर सकते हो। चैट सफर इनके बारे में हमने आपको बता दिया कि अच्छे ऑलराउंडर है, लेकिन जब टॉप ऑर्डर गिरेंगे तो ये अच्छे कर सकता है। उसके साथ नॉर्मन भनुआ जो है इनका भी सेम यहाँ पर कंडीशन है कि जब टॉप ऑर्डर जल्दी गिरेंगे तो इसके पास मौका आ सकता है, या फिर टॉप ऑर्डर अगर टिक जाए, अगर अच्छे खेल जाए तब इनको मौका नहीं मिलने वाला है। तब यहाँ पर चार्ल्स अमेनी चैट और सफ़र के अंदर ही यहाँ पर नंबर पाँच के अंदर ही मैच रह जाएगा। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए पीएनजी तरफ से टीम। साथ में यहाँ पर देखिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक रहने वाले हैं, हमारे टीम पर भी रहने वाले हैं। असद वाला, सिसी बाबू अच्छे प्लेयर्स हैं। चैट सपर, टोनी यूरा टॉप चार हो गए। चल समीनी, नॉर्मन भनुआ एक गई छः और बाकी पर देखिए काबा मोरिया और सेमो कमिया एक गई आठ प्लेयर्स। एलिनेओ, रली हकोरी ये भी आपके लिए अच्छे पिक्स हो सकते हैं। आप ग्रैंड लीग पर थोड़ा थोड़ा अलग अलग वेरिएशन बनाकर ट्राई कर लेना। तो बस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल सॉरी यहाँ पर स्टैट्स एनालिसिस के बाद। अभी चलते हैं ड्रीम की तरफ। वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन वो टीम फाइनल नहीं है। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेंगे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर है, तो आप अभी डिस्क्रिप्शन पर चले जाइए, लिंक पर क्लिक करके telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ चार से लेकर छः तक ग्रैंड लीग की टीम मिल जाएगी, जहाँ से लेकर आप खुद की अच्छे अच्छे बीस कॉम्बिनेशन बनाकर ग्रैंड लीग खेल सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, अभी telegram channel ज्वाइन कीजिए। अभी चलते हैं DREAM11 की तरफ। तो गाइस देखिए यहाँ पर एस अटाई अच्छे प्लेयर है, लेकिन मनदीप सिंह ये भी अच्छे प्लेयर हो सकते हैं। नंबर चार या नंबर पाँच या छः पर आ सकते हैं एस अटाई ने। तो इन दोनों में से आप किसी एक को पिक कर सकते हो, लेकिन फिलहाल हम जाएंगे एस अटाई के साथ क्योंकि इनके सिलेक्शन थोड़ा सा ज़्यादा है, seventy four point two two percent. Batting section की तरफ देखें, हमारे टीम पर रहने वाले हैं असद भला रहेगा, टोनी उरा रहेंगे और चंद्रा मोहन रहने वाला है। या फिर आप आर गजन भी के साथ भी जा सकते हो। एल सी का एस बाबू इन दोनों में से किसी एक खेलने वाला है, तो एस बाबू अगर खेले तो आपके लिए अच्छे पिक हो सकता है क्योंकि रिसेंट स्कोर इतना आ, मतलब उनका ज़्यादा अच्छा है मोर देन एल सिया का, तो इसलिए एस बाबू को आप ले सकते हो। तो फिलहाल हम इन दोनों के साथ नहीं जा रहे हैं क्योंकि देखिए अभी हम फाइनल टीम नहीं बना रहा है, डेमो टीम बना रहा हो, तो आप चाहे तो इन दोनों में से किसी को ट्राई कर सकते हो। गजन भी आपके लिए अच्छे पिक्स बन सकते हैं, इनके सिलेक्शन भी बहुत ही ज़्यादा है eighty point seven one percent, तो आप चाहे तो इनको भी पिक कर सकते हो स्मॉल लीग के टीम पर। अभी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, Charles Amini, J Prakash, N Vanua, C Safar, तो ये चार प्लेयर्स हमारे टीम पर ऑलराउंडर सेक्शन पर रहने वाले हैं। अभी बॉलिंग सेक्शन की बात करें, देखिए यहाँ पर ए कृष्णा, ए महबूब, उसी के साथ के मोरिया, ये तीन प्लेयर्स हमारे टीम पर फिलहाल रहने वाले हैं। आर हेक्यूरे, एस कमिया, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन फाइनल न्यूज़ तो अभी नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर हम एक चेंजेस करेंगे क्योंकि देखिए रिसेंट फॉर्म के हिसाब से हम टीम बना रहा है, तो यहाँ पर एक कृष्णा की जगह हम जाएंगे भी बस्करन के साथ, तो ये हमारे टीम पर रहने वाला है। तो यहाँ पर हमारे टीम का जो कैप्टन रहने वाले वो है फिलहाल सी अमीनी और वाइस कैप्टन रहने वाला है जे प्रकाश। लेकिन देखिए आप चाहे तो यहाँ पर टी उरा या फिर असद भला को ट्राई कर सकते हो। उसी के साथ आपके लिए सी सुपर भी एक अच्छे ऑप्शन बन सकता है इस मैच पर। तो कैसे अभी सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाऊंगा और प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। तो कैसे देखिए यहाँ पर एस अटाई विकेट कीपर सेक्शन पर है। बैटिंग की बात करें, टी यूरा, असद भला और चंद्रमोहन ये तीन पे रहने वाले बैटर्स में। और ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, सी अमीनी, S C Sapar, N Bhanua, J Prakash. तो ये गई ऑलराउंडर की बात। बॉलिंग ऑप्शन की बात करें, कामिनी मौर्य, ए महबूब और वी भास्करन। तो हमारा टीम का जो कैप्टन है वह सी अमिनी और जे प्रकाश। और आप यहाँ पर देखिए ग्रैंड लीग पर कौन कौन से प्लेयर के साथ ट्राई कर सकते हो, एक बार देख लीजिए। टी यूरा असद भाला आपके लिए सेफ है ही, चंद्रमोहन, सी सपर, के मरिया, वी भास्करन। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग पर बहुत ही अच्छे लेकिन रिस्की पिक बन सकते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा इनको इनके पास से अच्छे परफॉर्मेंस आपको मिल जाए तो आपके लिए one sided grand league win करवा सकते हैं। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद हमारे telegram channel पर मिलेगी। तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया गया, लिंक पर क्लिक करके अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको वीडियो पर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और गाइस एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।